अस्सलाम वालेकुम जी। सो अभी तक हम डिफरेंट टूल्स को अंडरस्टैंड कर रहे थे जो कि हमारे पिक्सल्स को बेहतर तरीके से रिप्लेस कर सकते हैं और हमारी इमेजेस को फिक्स कर सकते हैं। अब थोड़ा सा देखते हैं जी क्रॉप टूल को। तो क्रॉप टूल एक ऐसा टूल है जो कि आप अपनी एक रेगुलर लाइफ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते होंगे। अगर आपके पास एक फ़ोन है तो फॉर एग्ज़ाम्पल आप कोई इमेज लेते हैं और अक्सर आप उसको अपने सोशल मीडिया पे शेयर करने के लिए या किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की प्रोफाइल इमेज लगाने के लिए आप उसको क्रॉप करके प्लेस करते होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे photoshop में भी क्रॉप टूल अवेलेबल है, लेकिन इसमें मज़ीद फंक्शनैलिटीज़ भी हैं। तो देखते हैं कि यहाँ पे जो क्रॉप टूल है उसके हमें क्या एडवांटेजेस हैं और इसको हम कैसे इफ़ेक्टिवली इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक बड़ा सिंपल सा जो इसका यूज़ है वो ये है कि अपनी इमेज को क्रॉप करने के लिए, फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे ये इमेज इंस्टाग्राम पे शेयर करनी है और इंस्टाग्राम पे जो ज़्यादा इफ़ेक्टिव है इमेज वो आपकी स्केयर इमेज होनी चाहिए। तो आपको स्केयर इमेज में इसको क्रॉप करना है स्केयर रेशोज़ के अंदर। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट रेशोज़ इसकी नज़र आएंगी। तो for example this is one ratio one, मैं वन रेशो वन पे सेल सेलेक्ट कर रहा हूँ उसको और इसके बाद मैं अपनी इमेज को मूव कर सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ से मैं इसको कॉमेंट कर सकता हूँ। तो ये आपकी इमेज photoshop ने क्रॉप कर दी वन रेशो वन के अंदर और इसको अब आप सेव करके अपने इंस्टाग्राम के ऊपर शेयर कर सकते हैं, ठीक है जी। तो इसका एक तो ये मकसद है कि यहाँ पे आप डिफरेंट रेशोज़ चूज़ कर सकते हैं, आप अपनी कस्टम रेशोज़ भी दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको कस्टम रेशोज़ चाहिए तो मैं यहाँ पे रेशो पे क्लिक कर रहा हूँ और आप कहते हैं जी मुझे फाइव रेशो टू की सिलेक्शन करनी है, तो आप यहाँ से फाइव रेशो टू इमेज की सिलेक्शन करें और उसके बाद आप उसको अपने सोशल मीडिया पे या फेसबुक कवर के ऊपर डिफरेंट तरह से आप कहीं भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो it depends कि आपको किस तरह की इमेज चाहिए, उसकी क्या रेशोज़ चाहिए। तो एक तो ये बहुत इफेक्टिव है, यहाँ पे आप डिफरेंट रेशोज़ जो प्रीसेट्स हैं उसको उसको चूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे आप अपनी कस्टम रेशोज़ भी दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो मोस्ट इंटरेस्टिंग फीचर है इस क्रॉप टूल के अंदर, that is the content aware, ठीक है। कंटेंट अवेयर को हम और भी जगह पे देख चुके हैं, जैसा कि हमने कंटेंट अवेयर को देखा था कंटेंट अवेयर टूल के अंदर, तो कंटेंट अवेयर को हम इस वक्त देख सकते हैं क्रॉप टूल के अंदर। तो इसके क्या बेनिफिट्स हैं, ठीक है जी। तो फॉर एग्ज़ाम्पल आप कहीं पे इमेज प्लेस करना चाहते हैं और उस इमेज की रिक्वायरमेंट है कि इसकी जो हाइट है वो मज़ीद ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। आ, अब इसके लिए क्या किया जा सकता है, इसके लिए हम ये कर सकते हैं कि इस स्काई को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दें ऊपर की तरफ, ताकि हमारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं हम उस रिक्वायरमेंट को मीट कर सकें। तो ये सहूलत हमें प्रोवाइड करता है जी क्रॉप टूल। तो मैं यहाँ पे कंटेंट अवेयर पे टिक कर रहा हूँ, इसको चेक कर रहा हूँ और इसके बाद मैं अपने इस क्रॉप टूल को थोड़ा सा ऊपर मूव करता हूँ, ठीक है, और इसके बाद इसको हम यहाँ से कॉमेंट करते हैं। तो जो नए पिक्सल्स हमने ऐड किए इस इमेज के अंदर, अब ये अपना प्रोसेस करेगा और उसके बाद यहाँ पे कुछ पिक्सल्स ऐड करेगा इस इमेज को अंडरस्टैंड करते हुए। तो इसने यहाँ पे हमारे स्काई को एक्सटेंड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम इसको जूम इन करके देखें तो बड़ी मुश्किल से आप रिकग्नाइज़ कर सकते हैं कि ये वाला पार्ट हमारी इमेज का पार्ट नहीं है, ये इसने खुद ऑटो जनरेट किया है। बिल्कुल ऐसे ही अगर आप ये बिल्कुल इसके बॉटम पे देखें तो हम इन पिक्सल्स को भी एक्सटेंड कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे इतना पार्ट इसका एक्सटेंड करता हूँ और इसके बाद मैं कंटेंट अवेयर को चेक करके इसको कमेंट करता हूँ और let's see कि हमारे पास क्या रिजल्ट्स आते हैं। ठीक है जी। So this is very effective for extending this kind of a pattern, right जी। तो इसने थोड़ा सा प्रोसेस किया और उसके बाद ये इसने नीचे एक और एरिया ऐड कर दिया, इसको एक्सटेंड किया हुआ। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो आपको यहाँ पे कुछ रिपीटेड पिक्सल्स नज़र आएंगे, जिससे पता चलता है कि हाँ, इसने कुछ ऊपर से पिक्सल्स को अंडरस्टैंड करते हुए यहाँ पे उसको एक्सटेंड किया। तो इसको आप मज़ीद फिक्स कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप इन पिक्सल्स को फिक्स करना चाहते हैं तो यहाँ से पैच टूल लें, यहाँ से कोई पैच उठाएं और उसको यहाँ पे मूव कर दें, ठीक है। तो आप थोड़ा सा इसको फिक्स कर सकते हैं अपने डिफरेंट टूल्स का इस्तेमाल करते हुए, जो कि हम लोग रिसेंटली जिनकी प्रैक्टिस करके आए हैं, ठीक है। ठीक है जी। तो आप कुछ इस तरह से मज़ीद इन पिक्सल्स को फिक्स कर सकते हैं। इसके अलावा एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्रॉप टूल के अंदर, एंड that is कि आपको यहाँ पे मुख्तलिफ गाइड्स नज़र आएंगी, ठीक है। जैसा कि हमारे पास एक गाइड है जिसको हम कहते हैं रूल ऑफ थर्ड। अगर मैं रूल ऑफ थर्ड की सिलेक्शन करूँ और यहाँ पे क्लिक करूँ तो आपको यहाँ पे कुछ लाइंस नज़र आ रही हैं, ठीक है। तो रूल ऑफ थर्ड ये कहता है आ, कि अगर आपका कोई ऑब्जेक्ट इमेज के अंदर इन लाइंस के ऊपर और स्पेशली इन स्पॉट्स के ऊपर प्लेस्ड है तो वो जो इमेज है वो फ़ौरन से किसी देखने वाले का फोकस उसको अपने पॉइंट पे लेके आएगा जो आप उसमें चीज़ दिखाना चाहते हैं। रूल ऑफ थर्ड हमें ये कहता है कि अगर आप कोई ऑब्जेक्ट जो इस इमेज में हाईलाइट करना चाहते हैं वो आपका इन लाइंस के ऊपर और स्पेसिफिकली इन पॉइंट्स के ऊपर अगर प्लेस्ड होगा तो देखने वाला उसको ज़्यादा जल्दी अंडरस्टैंड कर सकता है और ज़्यादा जल्दी उसको पिक कर सकता है। ठीक है, वो उसको इमेज देखने में भी ज़्यादा अच्छी लगेगी और आप जो ऑब्जेक्ट किसी देखने वाले को दिखाना चाहते हैं वो फ़ौरन से उसको नज़र आएगी। ठीक है, रूल ऑफ थर्ड ये हमें सिंपल वर्ड्स में कहता है। तो हम लोग यहाँ से रूल ऑफ थर्ड को ओपन कर लेते हैं और कोशिश करते हैं कि अपनी जो इमेज है इसको थोड़ा सा यहाँ से रीसाइज़ करते हैं और कोशिश करते हैं जी हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो इस लाइन के ऊपर रहे और स्पेसिफिकली इस स्पॉट के ऊपर हम उसको प्लेस करें। ठीक है, इसको यहाँ से कमेंट कर लेते हैं। अब ये एक बड़ी नेचुरल सी बात है कि ये वाली इमेज ज़्यादा बेहतर है जिसमें आप किसी ऑब्जेक्ट को हाईलाइट करना चाह रहे हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो ट्रैवलर है जो ट्रैकिंग करना चाहता है इस माउंटेन के ऊपर, हम इस बंदे को हाईलाइट करना चाहते हैं, इस ट्रैकर को हाईलाइट करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप रूल ऑफ थर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने किसी ऑब्जेक्ट को जिसको आप हाईलाइट करना चाहते हैं उसको प्लेस करें स्पेसिफिकली रूल ऑफ थर्ड के किसी एक स्पॉट के ऊपर और कोशिश करें कि उसको किसी लाइन के ऊपर भी एडजस्ट करें। सो uh, अगर आप कोई कैमरा यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल आप मोबाइल फ़ोन का कैमरा यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे इमेज लेते हुए भी आप इन रूल्स को ऑन कर सकते हैं। ठीक है, वहाँ पे भी रूल ऑफ थर्ड की ऑप्शन होगी, तो आप रूल ऑफ थर्ड की गाइड्स को ओपन कर सकते हैं और जब आप इमेज ले रहे हों तो आप इमेज लेते हुए अपने ऑब्जेक्ट को उन स्पॉट्स के ऊपर और उन लाइंस के ऊपर प्लेस करने की कोशिश करें। और सेम गाइड्स आपको डी एस एल आर के अंदर और जो मुख्तलिफ डिवाइसेस हैं इमेज लेने के लिए, इमेज कैप्चर करने के लिए, तो आपको वहाँ पर ये मुख्तलिफ इस तरह के रूल्स नज़र आएंगे। तो कुछ इस तरह से भी आप इन ऑप्शंस को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास एक और ऑप्शन है इस क्रॉप टूल के अंदर, को थोड़ा सा जूम इन करके देखें तो यहाँ पर ये बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है, बल्कि यहाँ से थोड़ा सा ऊपर है और यहाँ से थोड़ा सा नीचे है। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पे हम इस स्ट्रेटन को इस्तेमाल करते हुए अपने इस लैंड को बिल्कुल सीधा कर दें। ठीक है जी, इसको यहाँ से कमेंट करते हैं और अब आपको जो इमेज नज़र आएगी उसमें ये जो एरिया है ये बिल्कुल स्ट्रेट है, हालांकि पहले ये बिल्कुल स्ट्रेट नहीं था। थोड़ा सा प्रोसेस करेगा ये, उसके बाद आपको इसका रिज़ल्ट नज़र आएगा। तो यहाँ पे देखें जी, जो लाइन हमने ड्रॉ की थी अपवर्ड्स, वो यहाँ पे बिल्कुल स्ट्रेट हो गई है। ठीक है जी, तो कुछ इस तरह से आप अपनी इमेज को स्ट्रेट भी कर सकते हैं अगर वो डिफरेंट एंगल से कैप्चर की गई हैं। सो इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें, अपने डिफरेंट इमेजेस के ऊपर इसको अप्लाई करें और देखें कि आपके पास क्या रिजल्ट्स आते हैं। So see you in the next lesson. Thank you so much.